ऐसे एक मीटिंग में मेरे अपलाइन मिस्टर अरशद अहमद प्रमोद जी के घर में बिठा दिए। शाम का वक्त था और वो प्रोग्राम देखने के बाद दो चीज़ मेरे दिमाग में आया कि मोदी ग्रुप ऐसे कभी फालतू चीज़ लाएगा नहीं। अगर मोदी ग्रुप लाया है तो कुछ ना कुछ इसके अंदर है। और दूसरी बात, प्रमोद जी का जो प्रेजेंटेशन के अंदर बार बार ये बोलना है कि विश्वास करो, विश्वास करो, विश्वास करो, तो मैं बोला विश्वास करना होगा क्योंकि जो इतना कमा रहे हैं वो कुछ ना कुछ तो विश्वास के साथ बोल रहे हैं। तो दूसरा दिन जब मैं आया तो मुझे पता चला, मैं कंफर्म हो गया कि ये बिजनेस तीन पीढ़ी तक जाएगा। एक Recognition चाहिए था क्योंकि दुनिया छोड़ के तो चला जाऊंगा, लेकिन अपनी नाम पहचान कुछ नहीं रख पाऊंगा क्योंकि मैं प्राइवेट जॉब में हूँ। अगर गवर्नमेंट जॉब में होता तो हाँ कोई मुझे पहचानता, लेकिन प्राइवेट जॉब में तो कोई पहचानेगा नहीं। और Recognition के लिए मैं एक्चुअली आया था यहाँ पर और आज के सामने आप लोगों के सामने खड़ा हूँ तो रिकॉग्नाइज तो हो रहा हूँ ना। तो ये बिजनेस का जो पर्पस है, मैं जिस पर्पस से आया था वो पर्पस मेरे लिए फुलफिल हुआ, सारे लोगों के लिए हो रहा है, आप लोगों के लिए भी होगा, जो भी आएंगे उनके लिए भी होगा। हर कोई कर सकता है तो ये सबके लिए है बिजनेस। और जब मैंने देखा था कि हर कोई कर सकता है और मैंने किया तो मुझे भी मिला, घर मिला, गाड़ी मिला, पैसा मिला, दस बारह बार फॉरेन ट्रिप का मौका मिला, अभी भी मिल रहा है, आगे भी मिलता जाएगा। तो कुछ नहीं है, जस्ट विश्वास। और जो सर बोल रहे थे कि विश्वास करिए खुद के ऊपर, अपने कंपनी के ऊपर, प्रोडक्ट के ऊपर, सिस्टम के ऊपर, तो जो सोचोगे वो हो जाएगा। सच में हो रहा है। Thank you all.